नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरा चैनल ghiloo में। चूँकि डिमांड्स आया बहुत इस solution के वीडियोस का, तो मैं आज फिर से रिज्यूम करने जा रहा हूँ। पिछले पांच चैप्टर्स का class twelve N C E R T mathematics का मैंने solution ऑलरेडी डाल के रखा है, जो कि अंग्रेजी में है। यहाँ पे डिमांड के लिए मैं इसको हिंदी में कर रहा हूँ। तो अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नए वीडियोस का नोटिफिकेशंस मिलता रहे। तो चलिए हम बिना वक्त गवाए चालू करते हैं एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट वन। तो एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट वन का जो पहला सवाल है वो है कि find the rate of change of area of a circle with respect to its radius r when r is equal to three centimeter, r is equal to four centimeter। दो केस आपके पास दिया हुआ है, इसका मतलब क्या है पहले तो वो समझ लेते हैं। तो आपके पास एक सर्कल है, तो ये सर्कल का रेट ऑफ चेंज निकालना है हमको, यानी कि सपोज इसका एरिया बढ़ रहा है या घट रहा है। तो यहाँ पे हमको ये रेट ऑफ चेंज निकालने को बोले हैं ऑब्वियसली रेडियस के रिस्पेक्ट में, क्योंकि और कोई वेरिएबल हमको नहीं दिया हुआ है। रेडियस जितना बढ़ता रहेगा या घटता रहेगा उसी के हिसाब से, उसी के अकॉर्डिंग इसका एरिया किस रेट से चेंज होगा। तो चलिए वो देख लेते हैं। तो पहले तो हम एरिया डिफाइन कर, करते हैं। सो, सबसे पहले तो सबसे पहले हमको एरिया डिफाइन करना होगा इसका। तो सिंस तो चूंकि आपके पास रेडियस सर्कल का आर दिया हुआ है, एरिया जो कि मैं ए से डिफाइन करता हूं वो है पाई आर स्क्वायर। आप ए की जगह कुछ भी ले सकते हैं, कोई समस्या नहीं। तो अगर एरिया पाई आर स्क्वायर है तो therefore rate of change of area, area किस रेट से चेंज हो रहा है वो है डी ए डी आर, यानी कि rate of change of area with respect to its radius. तो यह है D D R of pi r square. अब चूंकि ये जो आपके पास पाई है ये कांस्टेंट है तो ये तो निकल जाएगा, और आपके पास जो बचा रहेगा वो है आर स्क्वायर का डेरिवेटिव। तो आर स्क्वायर का डेरिवेटिव टू are होगा, यानी कि d A by d r जो है वो टू पाई are है। अब आ जाते हैं हम पार्ट वन में। When are ये अगर तीन सेंटीमीटर है, so therefore d A by d r is equal to two pi times three, that is equal to six pi. अब इसका यूनिट क्या होगा? देखिए एरिया का जो यूनिट है वो तो सेंटीमीटर स्क्वायर है और आर का जो यूनिट है वो सेंटीमीटर है, तो six pi centimetre square per centimetre हम ऐसे लिखेंगे रेट को, ये बहुत ही एप्ट होगा। और उसी तरीके से when r is equal to four centimetre, therefore d A d r is equal to two pi times four, जो कि आपके पास eight pi centimetre square per centimetre.
तो आपको अगर समझ में आया, ये ये बहुत ही आसान है, सिर्फ आपको रेट ऑफ चेंज निकालना है, वो भी रेडियस के रिस्पेक्ट में। और जो आपको सबसे महत्वपूर्ण है, जो आपको ध्यान में रखना है, वो है ये यूनिट क्या होगा। ये यूनिट सिंपली ये जो रेशियो है इससे आता है। जैसे वेलोसिटी का ऐसा यूनिट होता है मीटर पर सेकेंड। कैसे? क्योंकि वेलोसिटी होता है, एवरेज वेलोसिटी का अगर मैं बात करूं तो ये होता है डिस्प्लेसमेंट बाई टाइम। तो डिस्प्लेसमेंट का ऐसा यूनिट मीटर, टाइम का ऐसा यूनिट है सेकंड, इसीलिए वेलोसिटी का जो यूनिट आता है वो मीटर पर सेकंड होता है। उसी तरीके से जो डी ए डी आर हम लिख रहे हैं, यहाँ पे जो डी ए है यानी कि जो एरिया का चेंज है वो सेंटीमीटर स्क्वायर में है और आर जो है वो सेंटीमीटर में है, इसीलिए जो हमारे पास इसका यूनिट उठ के आएगा वो है सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेंटीमीटर। इसके लिए आपका मार्क्स काटा जा सकता है बोर्ड में अगर आप ठीक से ना लिखे तो। अब आ जाते हैं दूसरे सवाल में। तो क्वेश्चन नंबर टू भी बड़ा इंटरेस्टिंग है। यहाँ पे आपको बोला है कि एक क्यूब है, उसका जो वॉल्यूम है वो आठ सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड से इंक्रीज कर रहा है। यानी कि आपके पास सपोज एक क्यूब है, तो इस क्यूब का वॉल्यूम का मतलब आप जानते हैं कि आइडियली आप ऐसे ले सकते हैं कि इसमें जितना हवा भरा है, यानी कि ये जो क्यूब है ये बड़ा हो रहा है और इसका जो वॉल्यूम है वो आठ सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड के रेट से बढ़ रहा है। हर सेकेंड में इसका आठ सेंटीमीटर क्यूब वॉल्यूम बढ़ रहा है। यहाँ पे पूछा है कि जो सरफेस एरिया है टोटल, ये कितना रेट से इंक्रीज हो रहा है जब लेंथ बारह सेंटीमीटर है एक एक एज का। अब जानते हैं कि क्यूब का सब एज का जो लेंथ है वो समान होता है, तो एज यानी कि साइड। तो ये पूछा है कि ये जो सरफेस एरिया है टोटल ये कितना रेट से बढ़ रहा है। तो सरफेस एरिया मतलब ये जो पूरा सारा का सारा जो छह सरफेस है इन सबका जो एरिया है ये मिला के, चूंकि वॉल्यूम बढ़ रहा है, क्यूब का साइज बढ़ रहा है, तो ये सरफेस एरिया भी बढ़ रहा है। हमको ये रेट पूछा है, चूंकि ये रेट हर पॉइंट पे अलग अलग है, हमको स्पेसिफिकली जब एज बारह सेंटीमीटर हो तब पूछे हैं कि कितना रेट से बढ़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमको इसका जो साइड है मानना होगा, क्योंकि इसके बिना हम कैलकुलेशंस नहीं कर पाएंगे। तो सबसे हमारा जो पहला एजम्पशन होगा वो है let sides of the cube be x centimetre. अब सेंटीमीटर चूंकि सब कुछ सेंटीमीटर में यहाँ पे दिया हुआ है, तो हमारे पास जो वॉल्यूम आएगा, volume V is equal to, अब जानते हैं कि क्यूब का volume simply x cube centimetre cube हो। अब यहाँ पे दिया हुआ है आपको दैट ये जो वॉल्यूम है वो eight centimetre cube per second के रेट से इंक्रीज हो रहा है। तो given rate of volume increase जो कि है dv by D T, यह है d d t of x cube centimetre cube per second. ठीक उसी क्वेश्चन नंबर वन के हिसाब से हमने ये यूनिट को डिफाइन किया। और चूंकि ये बढ़ रहा है तो किसके हिसाब से बढ़ रहा है? ऑब्वियसली टाइम के रिस्पेक्ट में बढ़ रहा है।
इसीलिए ये जो वॉल्यूम इंक्रीज है ये dv dt है। तो इसका मतलब क्या है, ताहले देयरफॉर dv dt क्या है, three x square dx dt। बिल्कुल चेन रूल से आ जाता है, x cube का डेरिवेटिव है थ्री एक्स स्क्वायर और उसी के साथ चूंकि x variable t के बराबर नहीं है तो dx dt, और यही आपके पास जो दे रखा है वो है एट। यहां से आपको क्या मिलेगा, देखिए यहां से आपको ये जो dx dt है ये मिलेगा, क्योंकि यही जाके आपको आगे काम में लगेगा। कैसे हम देख लेंगे। तो इससे इंप्लाई होकर हमारे पास क्या आता है, जो dx dt है वो है eight by three x square centimetre per second. जो कि dx dt है तो यूनिट सेंटीमीटर पर सेकेंड होगा। तो ये हम इंफॉर्मेशन रख लेंगे, ये हमको जरूरत पड़ेगा आगे जाके। अब हमको जो सवाल में पूछा है वह है सरफेस एरिया किस रेट से बढ़ रहा है। तो हम फिर से लिख लेंगे सरफेस एरिया। हम अगर इसको S से रिप्रेजेंट करते हैं तो देखिए हर एक सरफेस का जो एरिया है वो है एक्स स्क्वायर, जो कि हर एक सरफेस एक स्क्वायर है, ऐसा छह सरफेस है तो टोटल जो एरिया होगा वो six x square centimetre square होगा। Therefore rate of change of surface area जो कि हमको पूछा है ये क्या होगा, सिंपली dSdt। तो dSdt उसी तरीके से d dt of six x square, यानी कि हमारे पास जो आता है six into two x times dx dt। सिर्फ चेन रूल से बेसिक ऐसे तरीके से आ गया, सेम तरीके से। आपको अगर ये समझ में नहीं आ रहा है तो आपको चेन रूल थोड़ा सा रिवाइज करना होगा। तो यहां से हमारे पास फाइनल आ जाता है twelve x dx dt। अब तो देयरफॉर dS dt, हमारे पास जो dx dt है वो है eight by three x square. तो हम dS dt को रिप्लेस करते हैं twelve x times eight by three x square से। तो इसको अगर हम ऐसे रिप्लेस करें, dx dt को हम अगर रिप्लेस करें, इसको सॉल्व करने में हमारे पास जो आ जाता है वो है थर्टी टू बाई एक्स, इतना सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकेंड। अब हमको बोला गया है कि ये जो एज है ये ट्वेल्व सेंटीमीटर है, तब ये dS dt कितना है। ठीक है, dS dt तो जनरलाइज्ड है, हर एक x पे चेंज होगा। हमको specific x x equal to twelve पे हमको पूछा गया है कि dx dt कितना होगा। तो आसानी से हमारे पास आ जाएगा at x equal to twelve centimetre dS dt is equal to thirty two बटे ट्वेल्व। तो ये आ जाता है हमारे पास eight by three centimetre square per second, जो कि हमको पूछा गया है। हम इसे फाइनली लिख सकते हैं the rate of change of surface area at x equal to twelve centimeter is eight by three centimeter square per second. तो ऐसे ही ये सॉल्व हो जाता है। आशा करता हूं आपको ये समझ आया। हम अगले वीडियो में और क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। अगर आप इस चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए। आज के लिए बस इतना ही, शुक्रिया।